हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Trident के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, Trident में अभी आपको देखने को मिलेगा कि अभी गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है, बट क्या गिरावट कब तक रहती हुई देखने को मिलेगी, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आपके माइंड में ज़रूर आता होगा कि Trident के अंदर जो गिरावट है वो कहाँ तक जाती हुई नजर आएगी। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इसके ऊपर ही बात करेंगे एंड क्या ये गिरावट ही खरीदारी करने का बड़ा मौका है, because अगर आप देखेंगे तो Trident के अंदर जब भी थोड़ी बहुत भी गिरावट आई है, जब भी थोड़ी बहुत भी देखिए प्रॉफिट बुकिंग आपको आती हुई देखने को मिली है, स्टॉक ने एक मेजर तेज़ी दिखाई है एंड डेफिनेटली फ्रेंड्स वो बहुत ज़्यादा शानदार है। तो इस बारे में इसके वीडियो में बात करेंगे कि Trident के अंदर जो अभी गिरावट हो रही है कहाँ तक जाएगी। सबसे पहली बात कि क्या यहाँ से स्टॉक कितना रुपया आपको गिरता हुआ देखने को मिल सकता है एंड जो आज हुआ है, जो मेजर वॉल्यूम्स आती हुई देखने को मिली है, काफ़ी ज़्यादा bulk deals plus block deals, दोनों बल्क डील्स भी होती हुई देखने को मिली है, ब्लॉक डील्स भी होती हुई देखने को मिली है, तो दोनों होता हुआ देखने को मिला है। तो उसके बारे में भी दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे। एंड एक और बात करेंगे 1000 शेयर्स के 6000 शेयर्स में तब्दील होने वाली स्टॉक स्प्लिट के। तो वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फ्रेंड्स चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स देखिए आज जिस प्रकार से अगर आप देखेंगे Trident काम कर रहा था, सबसे बड़ी बात है जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी कि Trident के अंदर आज हुआ क्या। आज डेफिनेटली स्टॉक के अंदर गिरावट आई, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि हमेशा आपको देखने को मिलेगा Trident के अंदर कि या तो अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलता है या तो लोअर सर्किट लगता हुआ देखने को मिलता है। लेकिन आज इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि देखिए स्टॉक ने कंसोलिडेट किया है। अब सबसे बड़ा जो यहाँ पे आज आपको पॉइंट निकालना है, जो पॉजिटिव पॉइंट है कि स्टॉक के अंदर अगर आप देखेंगे तो आज यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिला है। एंड कंसोलिडेशन कहाँ देखने को मिला है, पचास रुपए के लेवल्स पे, यानी स्टॉक आपको फिफ्टी रुपीज़ के बिलो अगर आप देखेंगे तो जाता हुआ देखने को नहीं मिला, उसके आसपास कंसोलिडेशन करता हुआ देखने को मिला। एंड अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली लास्ट फाइव डेज में एक गिरावट बनी है, पाँच परसेंट के आसपास स्टॉक गिरा है। बट ये सबसे बढ़िया बात है कि देखिए स्टॉक ने लास्ट वन मंथ में एट परसेंट के, लेकिन लास्ट सिक्स मंथ में, सिक्स मंथ्स में एक मैसिव रिटर्न, यानी दो सौ पाँच परसेंट के रिटर्न अगर कोई स्टॉक आपको कमा के दे रहा है तो डेफिनेटली देखिए थोड़ी बहुत अगर गिरावट आए तो उससे डरना नहीं है, ये इंपॉर्टेंट बात है। लास्ट सिक्स मंथ्स में अगर आप देखेंगे तो बहुत बार अगर आप देखेंगे तो कोई गिरावट यहाँ पे आती हुई देखने को मिली है। देखिए एक गिरावट आई, देन स्टॉक फिर बढ़ा, एंड अभी वापस से गिरावट आई, वापस से बढ़ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। आज अगर आप देखेंगे तो जिस प्रकार से इसके अंदर ब्लॉक डील्स होती हुई देखने को मिली, बल्क डील्स होती हुई देखने को मिली, क्यों होती हुई देखने को मिली, सबसे बड़ी बात क्या है, क्योंकि आज अगर आप देखेंगे तो कंसोलिडेशन था। जब भी देखिए स्टॉक के अंदर आपको सर्किट लगते हुए देखने को मिलेंगे तो डेफिनेटली देखिए वॉल्यूम्स के ऊपर वो इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन आज क्या हुआ, वॉल्यूम्स भी होती हुई देखने को मिली स्टॉक के अंदर, एंड अगर आप देखेंगे तो तेजी भी होती हुई देखने को मिली। तो तेज़ी भी होती हुई देखने को मिली कहाँ पर, अगर आप देखेंगे वॉल्यूम्स के अंदर, बट तेज़ी ज़रूर होगी। आज थोड़ी बहुत डेफिनेटली गिरावट आई है, कोई बड़ी बात नहीं है फ्रेंड्स, कोई बड़ी बात नहीं है, थोड़ी बहुत गिरावट तो स्टॉक के अंदर चलती रहेगी। अगर आज बढ़ा है तो डेफिनेटली ये आपको कल गिरता हुआ भी देखने को मिलेगा। अगर दो चार दिन बढ़ा है तो कभी ना कभी तो गिरेगा। तो ये कोई गिरावट से डरने वाली बात तो है ही नहीं, because देखिए काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते हैं कि Trident क्यों गिर रहा है, क्या करना चाहिए उसके अंदर। तो देखिए कुछ दिक्कत की बात नहीं है, मामूली सी प्रॉफिट बुकिंग है, चलती जाएगी, वापस से स्टॉक बढ़ेगा और कोई दिक्कत नहीं होगी। आज सबसे पहले आप वॉल्यूम देखिए, तो देखिए जो Trident के अंदर आज वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है ऑलमोस्ट थ्री करोड़ शेयर्स यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आज वॉल्यूम में थ्री करोड़ एटी टू लाख यानी ऑलमोस्ट फोर करोड़ शेयर्स आपको आज ट्रेड होते हुए देखने को मिले, जिसकी वैल्यू अगर आप देखेंगे नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड लाख निकल के आती है, यानी काफ़ी बड़ी वैल्यू है। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आप देखेंगे आखिरी में भी तो आज यहाँ पे नोटिस करिए बाइंग ऑर्डर्स पेंडिंग दिख रहे हैं ऑलमोस्ट 16,720 यानी 16,720 शेयर्स के अगर आप देखेंगे तो पेंडिंग ऑर्डर में चल रहा है, यानी लोग अभी भी लोअर लेवल्स पर भी अक्यूमुलेशन के बारे में सोच रहे हैं रेदर देन सेलिंग। और यही सबसे खास बात निकल के आती है Trident के बारे में। अब डिलीवरी देखिए, डिलीवरी आज मैसिव है, जितनी ज़्यादा डिलीवरी होती हुई देखने को मिलेगी इतना इसका मतलब साफ साफ आपको, आपको देखने को मिलेगा कि लोग उसको बाइंग करना चाह रहे हैं। आज 35% की डिलीवरी है, 35% की डिलीवरी फ्रेंड्स बहुत बड़ी होती है, ये बात आप याद रखिएगा। यानी तीन करोड़ बयासी लाख शेयर्स में से अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट एक करोड़ तैंतीस लाख शेयर्स लोग घर लेके गए। बाकी के क्या होता है, देखिए कोई इंट्राडे में स्टॉक्स को लेता है, कोई बाकी सब करता है, तो उसके हिसाब से देखिए चलता हुआ देखने को मिलता है। बट अदरवाइज अगर आप देखेंगे तो जो भी देखिए इस लोगों ने बाय किया है आज ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे one crore thirty lakh shares, thirty three lakh जो शेयर्स लोगों ने बाय किए वो घर लेके गए, because सबको पता है कि देखिए आज गिरेगा कल भी गिर सकता है, लेकिन याद रखिएगा ओवरऑल लॉन्ग टर्म के अंदर ये स्टॉक ने जो रिटर्न्स दिए हैं अभी भी और आगे भी वो हमेशा मैसिव रहने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं रहने वाली है। एंड अगर आप देखेंगे सरकार का जिस प्रकार से रुख रहा है टेक्सटाइल सेक्टर के ऊपर, वो डेफिनेटली फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ज़्यादा शानदार है। एंड सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए अगर गवर्नमेंट फोकस करेगी ना तो आप मान के चलिए ये स्टॉक आपको बिल्कुल चढ़ता हुआ भी देखने को मिलेगा, बढ़ता हुआ भी देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें कंपनी की तरफ से अपने शेयर होल्डर्स को भी दी जाएगी। अगर आप देखेंगे तो कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड पेश किया। एंड अगर अभी आप देखिए जिस प्रकार से यहाँ पर कंपनी का जो स्टैंड रहा है अपने शेयर होल्डर्स के लिए, वो हमेशा बहुत पॉजिटिव रहता हुआ देखने को मिला है। कंपनी बहुत बार डिस्काउंट्स भी देखिए अनाउंस करती है अपने शेयर होल्डर्स को, और कोई कंपनी बहुत बार देखिए ऐसा नहीं करती है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो Trident लगातार करता हुआ देखने को मिला है अपने शेयर होल्डर्स के लिए। कंपनी ने काफ़ी बार स्प्लिट का भी अनाउंसमेंट किया है, बोनस का भी अनाउंसमेंट किया है। एंड मुझे लगता है कि देखिए क्यू थ्री के अगर रिजल्ट्स की डेट निकल के आती है तो देखिए वहाँ पे भी बहुत कुछ हो सकता है अनाउंसमेंट अपने शेयर होल्डर्स के लिए। एंड डेफिनेटली क्यू फोर जब निकल के आएगा तो मुझे लगता है कि इस बार कंपनी से आप बिल्कुल तैयार रहिए, बहुत बड़े अनाउंसमेंट के बारे में देखिए कंपनी कहती हुई नजर आएगी। एंड डेफिनेटली आज जो गिरावट हो रही है मुझे लगता है कि खरीदारी करने का मौका है। अगर आपको ये स्टॉक करंट लेवल के आसपास मिल जाता है तो बिल्कुल बाय करके चलिए, या फिर अगर आपको ये अड़तालीस रुपये लगाकर पैंतालीस रुपये के बीच में, ठीक है, बाइंग रेंज समझिए। फोर्टी एट रुपीज़ से अगर फोर्टी फाइव रुपीज़ के अगर आपको आसपास मिलता है स्टॉक तो डेफिनेटली वो अक्यूमुलेशन का जोन है रेदर देन सेलिंग। यहाँ पे सेलिंग नहीं करना चाहिए बिकॉज सबसे बड़ी बात क्या है कि अगर आप देखेंगे Trident का बिजनेस आउटलुक वो बहुत पॉजिटिव दिखता है। कंपनी की अगर आप आ, कुछ भी कंपैरिजन भी करेंगे तो लगातार कंपनी की इनकम बढ़ रही है एंड अगर इनकम बढ़ेगी तभी तो देखिए कंपनी ग्रोथ कराएगी। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो ऑलमोस्ट अगर आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ती हुई देखने को मिली है, जो पहले one lakh forty seven thousand seven hundred one lakh की इनकम थी वो बढ़ के one lakh sixty six thousand two hundred fifty seven lakh पे चली गई। कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स अगर आप देखेंगे तो वो twenty seven thousand and four lakh का था, जो बढ़ के thirty thousand six hundred thirty three lakh का होता हुआ देखने को मिला। Net profit twenty thousand three hundred fifty lakh का जो था वो twenty two thousand three eight hundred eighty lakh का होता हुआ देखने को मिला। तो ये सब चीज़ें दोस्तों जो होती हुई देखने को मिल रही है, लगातार प्रॉफिट बढ़ना ये आम बात नहीं होती है। वो भी सबसे बड़ी बात क्या है, अगर आप देखेंगे कंपनी को पेंडेमिक में भी ज़्यादा आपको कोई गिरावट के तौर पे आपको स्टॉक ज़्यादा हुआ देखने को नहीं मिला है। जिन्होंने जिन लेवल पे बाय किया वहाँ से देखिए स्टॉक बढ़ा है। और ये दम वाले स्टॉक दिखाते हैं कि जिनके अंदर खास बात होती है कि हाँ हम हर गिरावट में भी आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। गिरावट में बड़ी थोड़ी बहुत गिर जाए लेकिन जब तेज़ी होगी तो सबसे ज़्यादा तेज़ हम बढ़ेंगे। ऐसे स्टॉक की कैटेगरी में आता है Trident. एंड डेफिनेटली यहाँ पर भले आप कितना ही सोच के चलिए कि जो सोचते हैं कि यहाँ पे बहुत इनसाइडर होता है, बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे ऑपरेटर्स का खेले तो ऐसा मुझे नहीं लगता, बिकॉज देखिए वो कंपनी के फंडामेंटल शो करते हैं। फंडामेंटल्स अगर इतने साउंड साउंड आएंगे तो डेफिनेटली स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। सलाह क्या है, बिल्कुल बाय करिए। आप मान के चलिए इस बार अगले तीन महीने के अंदर या फिर कहूँ बजट से पहले यह स्टॉक आपको सिक्सटी फाइव रुपीज़ आकर सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक के लेवल्स दिखा देगा, तो बिल्कुल बाय करके चलिए। एंड अगर इस बार बजट में टेक्सटाइल सेक्टर के लिए कुछ नया निकल के आता है देन हंड्रेड रुपीज़ के लेवल भी आपको Trident के अंदर बहुत जल्द आते हुए देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स स्टॉक स्प्लिट के बारे में। सो फ्रेंड्स एक जो कंपनी है उसका नाम है एल्गोक्वांट फिनटेक। एल्गोक्वांट फिनटेक की तरफ से देखिए स्टॉक स्प्लिट का अनाउंसमेंट कर दिया गया है एंड डेफिनेटली फ्रेंड्स कंपनी बेहद दमदार है एंड कंपनी की तरफ से कहा गया है कि वो यहाँ पर अपने स्टॉक को स्प्लिट करती हुई देखने को मिलेगी in the ratio of one is to five, यानी अगर आप इस कंपनी के एक शेयर होल्ड करते हैं तो आपको पाँच शेयर और मिलेंगे और वो जुड़ के टोटल सिक्स शेयर्स आपके होते हुए देखने को मिलेंगे। तो ये साफ साफ दोस्तों कंपनी की तरफ से कहा गया है, उन्होंने कहा है कि देखिए यहाँ पर स्टॉक को स्प्लिट किया जा रहा है एंड डेफिनेटली फ्रेंड्स ये बहुत बढ़िया बात है। एंड जो लोग नहीं जानते कंपनी को, बेहद दमदार कंपनी है, बेहद साउंड कंपनी है और अपने इन्वेस्टर्स को इसने भी काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स कमा के दिए। याद रखिएगा कंपनी ने जो स्प्लिट की डेट रखी है वो ट्वेंटी थर्ड की रखी गई है एंड ट्वेंटी फोर्थ को है रिकॉर्ड डेट। तो आप ट्वेंटी थर्ड से पहले स्टॉक को खरीदना चाहें तो खरीद लीजिए, बेसिकली कल का ही दिन है आपके पास। तो अगर आपको स्टॉक को बाय करना है, परचेस करना है तो डेफिनेटली बाय करके चलिए बिकॉज कंपनी बेहद शानदार है। बस का स्टॉक प्राइस आपको दिखाऊं तो फ्रेंड्स देखिए जो उसका शेयर प्राइस है वो टू जीरो सेवन थ्री का है। डेफिनेटली थोड़ा महंगा शेयर दिखेगा बट याद रखिएगा कंपनी बढ़िया है तो बिल्कुल आपको लेना चाहिए। दूसरा नाम है इसका हिंदुस्तान एवरेस्ट। आपको अगर कहीं भी सर्च करना है तो हिंदुस्तान एवरेस्ट से भी अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। लेकिन जैसा मैंने कहा कि रिटर्न्स की ग्रोथ, कंपनी ने लास्ट सिक्स मंथ्स के अंदर अपने इन्वेस्टर्स को दोस्तों जो रिटर्न्स कमा के दिए वो मैसिव है।
अगर आप देखेंगे तो देखिए लास्ट सिक्स मंथ्स के अंदर कंपनी ने 804 परसेंट के रिटर्न कमा के दिए हैं। लास्ट वन मंथ की अगर बात करूँ तो देखिए आपको साफ साफ देखने को मिलेगा यहाँ पर 75 परसेंट के रिटर्न है। एंड ऑलमोस्ट अगर बात करता हूँ मैक्स रिटर्न्स की तो देखिए स्टॉक ने यहाँ पर आपको जो रिटर्न्स कमा के दिए हैं, जो कंपनी देखिए लिस्ट हुई थी फर्स्ट फरवरी 2019 को फिफ्टी एट रुपीज़ का प्राइस था, वहाँ से टू जीरो सेवन थ्री जाता हुआ देखने को मिला है। तो देखिए मैसिव यहाँ पे कंपनी ने अपने रिटर्न्स कमा के दिए हैं। मुझे लगता है कि बिल्कुल इस कंपनी के अंदर निवेश कर सकते हैं एक लॉन्ग टर्म होरिजन की तरफ से, एंड डेफिनेटली कंपनी बढ़िया करके आपको ज़रूर देगी, तो बिल्कुल खरीदारी कर सकते हैं। हमारा सलाह यही है कि आप यहाँ पे चाहें तो बिल्कुल स्प्लिट के अंदर हिस्सा ले सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो स्प्लिट के बाद भी हिस्सा लें। कंपनी बढ़िया है तो अपने ध्यान में ज़रूर रखिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.